Hello and welcome to AIM Zoology. सबसे पहले तो आप सभी को मेरी तरफ से a very very happy new year. और हम ईयर 2021 में प्रवेश कर चुके हैं। जैसा कि आप सभी जानते हो कि Munger University ने अपने पार्ट वन वालों के लिए एग्ज़ाम की अनाउंसमेंट कर दी है और जिन बच्चों का Zoology Honours है, जो पार्ट वन में पढ़ते हैं और जिनका यूनिवर्सिटी Munger University है, तो उन बच्चों के लिए मैं सजेशंस लाई हूँ। आप इस सजेशंस को एक बार ज़रूर देख लो ताकि आपको पता चल जाए कि क्या आपने जो लास्ट मोमेंट पे जो अपनी क्विक क्वेश्चंस की लिस्ट बनाई होगी, क्या वो सारे क्वेश्चंस आपकी लिस्ट में इंक्लूडेड हैं। क्योंकि देखो, जो मैं ये क्वेश्चन बना के लाई हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसके लिए आपको अवेयरनेस रखनी बहुत ज़रूरी है कि क्या यही सारे क्वेश्चंस की प्रेपरेशंस आपने की है या नहीं। अगर नहीं भी किए तो अभी आपके पास मौका है, आप कर सकते हो। और ये क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा सिंपल हैं, तो एक बार ज़रूर इन सारे क्वेश्चंस को आप अच्छे से एग्जाम में देख के जाना, ठीक है। तो जैसा आप सभी को पता है, Zoology Honours में पेपर वन पेपर टू होता है। तो पेपर वन की पहले हम सजेशंस को डिस्कस कर लेते हैं। Describe the structure and life history of Wuchereria bancrofti with suitable diagram and its hazardous effect on man. तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप सभी ने इन सब की प्रेपरेशंस कर ली है और कितने क्वेश्चंस मैच कर रहे हैं और कितने क्वेश्चंस की प्रेपरेशंस आपको करनी है, ज़रूर आप कमेंट में लिख सकते हो, ठीक है। और इन सारे क्वेश्चंस को आप अच्छे से प्रिपेयर करके जाओ। सबसे इंपॉर्टेंट है डायग्राम। डायग्राम को एक बार आप जरूर देख लेना, प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। Second important question is give an account of life cycle of Taenia solium with suitable diagram. तो टीनिया सोलियम अगला क्वेश्चन है, क्या आपने टीनिया सोलियम की प्रेपरेशन कर ली है? अगर नहीं की है तो एक बार जरूर इसको देख लो। बहुत सिंपल एंड बहुत ही शॉर्ट आंसर है, आप इजीली इसको आप समझ के एग्जाम में अपने लैंग्वेज में आंसर्स इसके लिख सकते हो। और इसके डायग्राम भी इंपॉर्टेंट है, ये भी प्रैक्टिस कर लेना, ओके। बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, give the characteristic features of phylum Annelida. Annelida, okay, this is important. Classify the phylum giving characteristic features with one example.
ओके, तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। आप सभी इनके कैरेक्टरिस्टिक को बहुत अच्छे से पढ़ना। देखो एनिलिडा का कैरेक्टरिस्टिक बहुत सिंपल है, सारी चीजें अगर आप इसकी बॉडी स्ट्रक्चर को देख लो और सारे पॉइंट्स उसी अकॉर्डिंग आपको लिख देने हैं, ठीक है। तो ये हो गया इसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर फाइलम एनिलिडा का। और इसकी देखो जहाँ पे बहुत ज्यादा टाइम टेकिंग होगा वो है इसकी क्लासिफिकेशन। एनिलिडा का क्लासिफिकेशन ये जरूरी है, थोड़ा टाइम लग सकता है बट प्लीज इसको आप करके जरूर जाना एग्जाम में। ओके, अगला क्वेश्चन है discuss the structural features and affinities of Peripatus. Okay, Peripatus की एफिनिटीज बहुत सिंपल है स्टूडेंट्स, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि Peripatus is the connecting link between Arthropoda and Annelida, ठीक है। तो उस हिसाब से आप इसकी एफिनिटीज याद कर सकते हो, ठीक है। इसकी एफिनिटीज बहुत इजी एंड सिंपल है, आप याद कर सकते हो। ओके, और पेरीपैटस का आप स्ट्रक्चर बना देना, डायग्राम बना के उसके स्ट्रक्चरल फीचर्स को आप बहुत इजीली पॉइंट वाइज आप लिख सकते हो आंसर में। बहुत सिंपल है, बहुत इजी है, आप एक से दो घंटे में इसको अच्छे से आप कर सकते हो याद। सो डेफिनेटली ये सारे क्वेश्चन आप याद करके ही जाना, ठीक है। Next question is describe the respiratory organ and mechanism of respiration in Pila. Pila भी इंपॉर्टेंट है, इसकी रेस्पिरेटरी ऑर्गन की प्रैक्टिस कर लेना जो डायग्राम होता है, और इसकी मैकेनिज्म इंपॉर्टेंट है, किस तरह से पाइला सांस लेता है, उसमें श्वसन क्रिया कैसे होती है, इन सारी चीजों के बारे में आप इंफॉर्मेशन ले लेना और एग्जाम में आप कर लोगे, ठीक है। How are corals formed? Describe the principal types of corals studied by you. Coral reef से ये क्वेश्चन आता है, इसकी प्रैक्टिस आप कर लेना, ठीक है। Next question is give an account of different types of mouth parts in insect with diagram. देखो ये माउथ पार्ट से हर बार क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। 2018 के क्वेश्चन को आप देखोगे वहां से भी ऑब्जेक्टिव हो या सब्जेक्टिव माउथ पार्ट से क्वेश्चन अराइज होता है, ठीक है। सबसे ज्यादा माउथ पार्ट से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो डेफिनेटली आप ऑब्जेक्टिव पे फोकस करने के लिए आपको एक बार इसके आंसर्स को जरूर देख के जाना चाहिए, ठीक है। It's a very important, so, um, आप प्रैक्टिस बिल्कुल करके ही जाना। माउथ पार्ट बहुत सिंपल है स्टूडेंट्स, ठीक है, सिंपल एंड बहुत अच्छा, इसमें स्ट्रक्चर भी बहुत सिंपल है, आप इजीली कर सकते हो, ठीक है। So don't waste your time and keep doing this things, और अपने सारे फ्रेंड्स को आप शेयर करो और जो भी आपके जूनियर्स है उसको शेयर करो आप ये वीडियो, ताकि वो लास्ट मोमेंट पे इन सारे क्वेश्चन को अपने सजेशन से मैच कर सके। अपने लास्ट टाइम की प्रेपरेशन के लिए ये सजेशन बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है, ठीक है। So keep sharing this video.
अब आते हैं हम पेपर टू की तरफ, ठीक है। पेपर टू में क्या होता है, ग्रुप वाइज आता है क्वेश्चन। जो आपके क्वेश्चन पेपर है उसमें ग्रुप देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो उसमें दो ग्रुप होंगे, group A and group B. तो पहले हम ग्रुप ए को discuss. Give an account of larval forms of echinoderms, और इस क्वेश्चन को थोड़ा ट्विस्ट करके ऐसे भी दिया जा सकता है, describe the larval form of Echinodermata with suitable diagram. अगर आपने इकाइनोडर्मेटा पढ़ा है तो कंग्रेचुलेशंस, जिन्होंने नहीं पढ़ा है उनको एक बार देख लेना चाहिए, ठीक है। Give the characteristic feature of phylum Hemichordata. सबसे पहले तो अभी हमने देखा इकाइनोडर्मेटा से क्वेश्चन आया, ठीक है। अब दूसरा है हेमिकॉर्डाटा, उससे भी देख लेना, सिंपल है, ठीक है। बस यहाँ पे क्या पूछा गया है, क्लासिफिकेशन और कैरेक्टरिस्टिक फीचर पूछा गया है, ठीक है। तो एक एक एग्जाम्पल देके आपको ये कर लेना है। जिन बच्चों को याद है बहुत अच्छी बात है। Next important question is describe the water vascular system of Asterias. Asterias यानी कि स्टारफिश, स्टारफिश के वाटर वास्कुलर सिस्टम के बारे में आपने अगर पढ़ा है तो बहुत अच्छी बात है। इसके स्ट्रक्चर को आप प्रैक्टिस कर लेना, क्योंकि एग्जाम में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है बच्चों के लिए स्ट्रक्चर ड्रॉ करना। तो make sure that you practice this diagrams before going to exam, okay. Next group A से जो क्वेश्चन है जो इम्पोर्टेंट है ये है describe the structure and function of water vascular system in starfish with suitable diagram. देखो एक तो वो वाला था हमारा एस्टीरियस करके जो अभी अभी हमने क्वेश्चन देखा, और अगर उसी क्वेश्चन को थोड़ा ट्विस्ट करके दिया जाए तो इस तरह के क्वेश्चन आएँगे, ठीक है, स्टारफिश से रिलेटेड। तो स्टारफिश एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बिल्कुल आप देख के जाना, पढ़ के जाना, ओके। स्टूडेंट्स अब हम आ जाते हैं पेपर टू ग्रुप बी पे, ठीक है। ग्रुप बी में हमारे पास जो सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो name the major ecosystem of the world, describe grassland ecosystem in detail. देखो जो तीनों सेक्शन है हमारा Zoology का, एक तो पेपर वन हो गया और फिर पेपर टू में जो ग्रुप ए है, उन सबसे ज्यादा इजी जो होता है ये ग्रुप बी वाला सेक्शन होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, इकोलॉजी पे बेस्ड आपको क्वेश्चंस मिलेंगे जो कि आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो, टेंथ में भी आपने पढ़ा था, इलेवेंथ ट्वेल्थ में भी, तो आप इजीली एक बार भी अगर इन सारी चीजों को देख लेते हो, ग्रासलैंड इकोसिस्टम को, मेजर इकोसिस्टम को, तो you can do by your own, okay. तो ये सारे क्वेश्चन को आप देख के जाना कि ग्रुप बी से आप ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सको, ठीक है। ग्रुप ए थोड़ा सा टफ हो जाता है as compare to group B. Group B में आप टेन ऑन टेन करके अच्छे से आ सकते हो, ठीक है।
Next question is write an essay on wildlife conservation in Bharat. तो ये भी इंपॉर्टेंट एंड इजी क्वेश्चंस में से एक है वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन के बारे में हमारे कंट्री में क्या क्या मेजर स्टेप्स लिए गए हैं इसको कंजर्व करने के लिए। इन सारी चीज़ों से हम ऑलरेडी फैमिलियर हैं स्टूडेंट्स तो ग्रुप बी से तो एटलीस्ट ऐसा हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन हम ग्रुप बी से पिक करें, है ना? Next important question is write an essay on apiculture in Bharat and add a note on the importance of its product. So students apiculture क्या है? रियरिंग ऑफ़ हनी बीज तो इसको हम एपीकल्चर कहते हैं और इस पे हम बहुत अच्छे से ऐसे लिख सकते हैं और क्या क्या इम्पोर्टेंट प्रोडक्ट है एपीकल्चर से जो हमें प्राप्त होता है। तो सबसे इम्पोर्टेंट है हनी हनी के बारे में हम लिख सकते हैं और भी डिफरेंट कॉस्मेटिक मेडिसिनल प्रोडक्ट है। तो one of the easiest question है स्टूडेंट्स इसको तो ज़रूर आप करके आना है, ठीक है? Next is name the three major pest of wheat. Wheat के पेस्ट के बारे में डिस्क्राइब करना है। ये थोड़ा सा टेक्निकल है और थोड़ा कुछ स्टूडेंट्स के लिए टफ है क्योंकि यहाँ पे डायग्राम की बात आ जाती है राइट तो इस क्वेश्चन को थोड़ा सा हटा के चलना बट ये जो वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन है और ऊपर मैंने क्या बताया एपीकल्चर है, इन सारे क्वेश्चन से तो बिल्कुल इसको लिखना बनता है, ठीक है? तो नेक्स्ट ये क्वेश्चन आप देख के जा सकते हो एग्ज़ाम्स में, ठीक है? Name the three major pests of wheat. Describe the life cycle and control measure of any one of them. देखो, इनमें से तीन मेजर पेस्ट जो वीट में वीट में जो पेस्ट लगते हैं और हमारे फ़सल को खराब कर देते हैं तो इन तीन मेजर पेस्ट के बारे में आपको आंसर में डिस्क्राइब करना है, ठीक है? और उसकी लाइफ साइकिल के बारे में बताना है और हम क्या क्या कंट्रोल करने के लिए क्या क्या स्टेप्स ले सकते हैं, इसके बारे में डिस्क्राइब करना है, ठीक है? Next is name three pest of fruits and vegetable अब देखो पेस्ट से एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आता है फ्रूट पेस्ट और वेजिटेबल पेस्ट को डिस्क्राइब करना, उसके bionomics characteristic features and harmful effects ठीक है? और हम किस तरह से क्या स्टेप लेके हम अपने फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स को पेस्ट से बचा सके, इसके बारे में आपको डिस्क्राइब करना है इस क्वेश्चन में okay and next important and easy question is describe biosphere okay biosphere के बारे में हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं स्टूडेंट्स हमारे एटमॉस्फेयर के बारे में आपने पढ़ा होगा तो कैसे हम डिस्क्राइब करेंगे ये हम सभी जानते हैं, ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। इसको एक बार आप देख लेना कि किस तरह से आपको एक स्टैंडर्ड लेवल पे इसको डिस्क्राइब करना है, ठीक है? And what are the different components of biosphere describe man's role in biosphere very easy question ठीक है? अब ग्रुप बी से तो बिल्कुल चांस बनता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पिक कर सके। One of the easiest section of zoology ठीक है?
और ये ऑनर्स पेपर में इतना इजी सेक्शन आपको मिल रहा है तो ऑफ़ कोर्स आपके पेपर टू में बहुत अच्छे मार्क्स आने चाहिए, ठीक है? अब देखो, कुछ रूल्स को मैं डिस्क्राइब कर देती हूँ जिससे कि बहुत बच्चे क्या होते हैं परेशान रहते हैं कि क्या, कैसे क्वेश्चन पिक करना है तो थोड़ा सा मैं ब्रीफली इसको डिस्क्राइब कर देती हूँ, ठीक है? देखो पेपर वन और पेपर टू से रिलेटेड जो छोटे से कंफ्यूजन है, जो रूल्स रेगुलेशंस है, कैसे हमको अटेम्प्ट करना है क्वेश्चन ये सारी चीज़ें मैं एक बार शॉर्टकट में डील कर देती हूँ, ठीक है? सो स्टूडेंट्स सबसे पहले तो छोटी छोटी चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी है। जो आपका पेपर वन है ऑनर्स उसमें आपको तीन घंटे मिलेंगे। तीन घंटे में आपको अपने पेपर को फिनिश करके दे देना है, ठीक है? और जो पेपर वन के लिए मैं यहाँ पी वन लिख रही हूँ, ठीक है? पेपर वन के लिए जो फुल मार्क्स होगा, वो होगा सेवेंटी फाइव मार्क्स के, ठीक है? और इसमें आपको एक क्वेश्चन जो कंपलसरी है ऑब्जेक्टिव है क्वेश्चन नंबर वन और बाकी चार क्वेश्चन आपको लॉन्ग क्वेश्चन आंसर मिलेंगे तो उन सबका फुल मार्क्स है सेवेंटी फाइव ठीक है? स्टूडेंट्स पेपर टू में थोड़ा सा सिचुएशन अलग है, आप देख लो, यहाँ भी आपको तीन घंटे दिए जाएँगे और फुल मार्क्स है यहाँ पे भी सेवेंटी फाइव मार्क्स के, ठीक है? और जैसा कि आपने देखा पेपर टू में क्या है ग्रुप वाइज क्वेश्चन दिए गए हैं तो एक है ग्रुप ए एंड दूसरा है ग्रुप बी तो ग्रुप ए से आपको दो क्वेश्चंस करके आने हैं ग्रुप बी से दो क्वेश्चन करके आने हैं, ठीक है? ये है सब्जेक्टिव क्वेश्चन की मैं बात कर रही हूँ। और टोटल कितना हो गया यहाँ पे? ये चार क्वेश्चन और एक क्वेश्चन क्या होगा आपका? ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा जो कि कंपलसरी है, ठीक है? तो यहाँ भी हो गया टोटल फाइव क्वेश्चंस ओके और यहाँ पे भी four question objective and one question is objective तो स्टूडेंट्स ये सारी चीजें आपको देख के जानी है। अक्सर बच्चे ये सारी चीजें कंफ्यूज होते हैं, ठीक है? इन सारी चीजों स्टूडेंट्स ये मिनिमम बातें थी जो आपको एग्जाम से पहले एक बार मैंने याद दिला दी, ताकि आप एग्जाम में किसी भी कंफ्यूजन में ना रहो, ठीक है? तो that's all for today thank you students and keep preparing अच्छे से अपना एग्जाम दो। Good luck for your exams.